जय हिंद दोस्तों। गणतंत्र दिवस के ऊपर हुई घटना के बाद से कई लोगों के ऊपर सरासर एक्शन लिया जा रहा है। कई सारी एफआईआर दर्ज की जा रही हैं, कई सारी बयानबाजियां हो रही हैं, पलटवार किया जा रहा है, आरोप प्रत्यारोप लगाया जा रहा है, कोई सरकार को दोषी ठहरा रहा है तो कोई किसानों को दोषी ठहरा रहा है। लेकिन यहाँ पे एक पिक्चर और निकल के है कि भैया लोग जो हैं वो पुलिस को भी दोषी ठहरा रहे हैं। लेकिन यहाँ पे समझ में ये नहीं आ रहा है कि आखिर गलती किसकी है किसकी नहीं है, क्योंकि जिन लोगों ने उपद्रव मचाया उनका कहना है, मतलब उनके लीडर्स का कहना है, जो किसान नेता है उनका कहना है कि भैया वो जो लोग थे वो सरकार के द्वारा ही भेजे गए लोग थे। तो फिर मेरी बात जो मैंने कल भी उठाई थी कि भाई आखिर लीडरशिप फिर किस काम की, अगर आपके अंडर जो लोग हैं वो आपकी ही ना सुन के दूसरे लोगों की सुन रहे हैं जो उनको एक दिन में आके भड़का दे रहे हैं, तो फिर आपकी लीडरशिप किस काम की। खैर ये सब बातें करने का अब ज़्यादा कोई मतलब रह नहीं गया, क्योंकि जो होना था सो हो चुका है। अब आगे ये देखना है कि परिणाम स्वरूप क्या होगा, क्योंकि पिछले साल जब कुछ इसी तरह की घटना Delhi में हुई थी तब भी ये चीज़ सुनने में आ रही थी कि भाई आखिर सरकार ने कुछ क्यों नहीं किया, क्यों नहीं किया। लेकिन जैसे जैसे समय बीता, जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ता गया, हमने देखा कि कैसे जितने भी लोग थे इसमें शामिल उन सभी को सज़ा मिली। अब ये बात अलग है कि एकदम सामने आके सरकार से किसी ने क्यों कुछ नहीं बोला, लेकिन हाँ जितने भी दोषी थे वो पकड़े गए और उम्मीद यही है कि अब जो इस केस में होना है वो भी यही होना है। बहरहाल एक चीज़ जो सभी को शिकायत हो रही थी कि भाई Twitter जो है, आखिर Twitter इस तरीके से एक्शन क्यों नहीं ले रहा। Twitter को ये भी कहा जाता है कि वो लेफ्ट की तरफ कुछ ज़्यादा ही झुका हुआ रहता है, इसीलिए भी इस चीज़ें होती हैं। लेकिन इस घटना के बाद जो एक चीज़ निकल के सामने आई वो है Twitter ने जो एक्शन लिया है वो। तो हेडलाइन को जिस तरह से आई है कि ट्रैक्टर रैली में हिंसा के बाद Twitter ने 550 अकाउंट सस्पेंड और सभी पे रखी जा रही है पैनी नज़र। मतलब कुछ एक अकाउंट्स थे, कई पाकिस्तान के भी अकाउंट्स थे जहां से इन सभी चीज़ों को लेकर कई सारे ट्वीट्स किए गए, लोगों को उकसाने का काम किया गया। ये चीज़ पहले ही सामने आ चुकी थी कि करीब 300 पाकिस्तान की तरफ से अकाउंट जो है इस चीज़ को लेकर एक्टिव हो गए। और अब ये खबर आना कि 550 अकाउंट जो है वो सस्पेंड कर दिए गए हैं। अब देखते हैं कि आगे चल के इससे कुछ निकल पाता है कि नहीं निकल पाता है, क्योंकि जो होना था हो चुका है। और एक तारीख को, मतलब एक फरवरी को जो पार्लियामेंट को लेकर जो खबरें आ रही हैं सामने, वो बहुत ज़्यादा देखने लायक होंगी कि उस समय Twitter इन चीज़ों को कैसे हैंडल करता है। तो खबर कुछ ऐसी है कि राजधानी Delhi में गणतंत्र दिवस के मौके पर किसानों द्वारा की गई ट्रैक्टर रैली के दौरान हुई हिंसा के सिलसिले में Twitter ने बुधवार को करीब 550 अकाउंट्स को सस्पेंड कर दिया। Twitter के प्रवक्ता ने कहा कि हिंसा, दुर्व्यवहार और धमकियों के लिए उसके प्लेटफॉर्म पर कोई भी जगह नहीं है। Twitter के प्रवक्ता ने कहा कि सोशल मीडिया पर हिंसा की तस्वीरें शेयर करने वाले और शांति भंग करने वाले मैसेज शेयर करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा रही है। ऐसे मैसेजों की जांच की जा रही है जो सोशल मीडिया के नियमों का लगातार उल्लंघन कर रहे हैं और समाज में अशांति फैलाने का काम करते हैं, जो कि हमारी खुद की वेबसाइट के वेबसाइटों के नियमों के खिलाफ है और उनका सरासर उल्लंघन है। माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म की ओर से कहा गया कि इसने उन ट्वीट्स पर लेबल लगाए हैं जो मीडिया पॉलिसी का उल्लंघन करते हुए पाए गए। इन अकाउंट्स पर पैनी नज़र रखी जा रही है। इसके अलावा यदि किसी को कुछ आपत्तिजनक या भड़काऊ लगता है तो वो उस अकाउंट और ट्वीट के बारे में रिपोर्ट करके हमको सीधी जानकारी दे सकता है।
twitter के प्रवक्ता ने कहा कि हमने हिंसा, दुर्व्यवहार, धमकियों को उकसाने के प्रयासों वाले संवाद से सर्विस को बचाने के लिए सख्त कार्रवाई की है, जो कुछ नियमों को तोड़कर ऑफलाइन नुकसान का जोखिम पैदा कर सकते थे। उन्होंने आगे कहा कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए twitter ने बड़े पैमाने पर काम किया और सैकड़ों अकाउंट्स और ट्वीट्स पर एक्शन लिया, जो twitter नियमों का उल्लंघन कर रहे थे। स्पैम और प्लेटफॉर्म पर हेरफेर करने में लिप्त करीब साढ़े पाँच सौ अकाउंट्स को हमने सस्पेंड कर दिया है, मतलब वो अकाउंट अब किसी काम के बचे नहीं हैं। उन्होंने आगे कहा कि राजधानी के, गौरतलब है कि किसानों ने 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के अवसर पर शांतिपूर्ण रैली की अनुमति Delhi पुलिस से ली थी, लेकिन शर्तों को माना नहीं गया। किसानों ने Delhi की सीमाओं पर बैरिकेड्स को तोड़कर राजधानी में प्रवेश किया और जगह-जगह पर उपद्रव मचाना शुरू कर दिया। राजधानी में हुई इस हिंसा के बाद एक्शन मोड में आई Delhi पुलिस के ने करीब सैंतीस नेताओं पर एफआईआर दर्ज करी है। इसमें rakesh tikait, डॉक्टर दर्शन पाल, जोगिंदर सिंह बूटा, बलवीर सिंह राजेंद्रवाल और राजेंद्र सिंह के नाम शामिल हैं। समयपुर बादली में दर्ज एफआईआर नंबर उनचालीस में नर्मदा बचाओ आंदोलन की मेधा पाटकर और स्वराज India के yogendra yadav का भी नाम शामिल है। yogendra yadav को अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो ये वही हैं जो बहुत मीठी मीठी तरीके से बातें करते हुए छुरी घोंपते हैं और वाद संवाद में काफ़ी अच्छे हैं, इसलिए लोग जो इनकी बातों में आ जाते हैं वो इनकी बातों को बहुत अच्छे से मानते भी हैं। तो इसीलिए इनका भी नाम किसान नेताओं के रूप में उछल रहा था कि भाई ये किसान के नेता हैं ये। वैसे ये शक्तिमान टाइप के, सॉरी शक्तिमान तो बोलना गलत होगा, दुग्गल साहब टाइप के हैं ये। हर चीज़ के बारे में इनको बहुत अच्छे से पता होता है और हर चीज़ में बिल्कुल नेता बन के बैठ जाते हैं। आम आदमी पार्टी में भी इनकी बहुत अच्छी हालत हुई थी, लेकिन इस पूरे प्रकरण के बाद जो छब्बीस जनवरी को हुआ, योगेंद्र जी भी उन सभी लोगों में शामिल थे जिन लोगों ने सिरे से इस चीज़ को नकार दिया था कि भाई ये जो चीज़ हुई है ये चीज़ आ, हमारे लोगों द्वारा नहीं की गई, ये सरकार की तरफ से किसी तरह का इन्फिल्ट्रेशन किया गया था। अब मुझे एक बात समझ में ये नहीं आ रही कि चाहे मैं हूँ, चाहे मुझ जैसे काम करने वाले और भी कई लोग हों, सभी ये चीज़ कह रहे हैं कि भैया किसान आंदोलन में किसान तो अब बोल ही नहीं रहे हैं कुछ, बल्कि किसानों के रूप में जो वहाँ भेड़िए आके बैठ गए हैं जिन्होंने उस आंदोलन को इन्फिल्ट्रेट कर लिया है, अब तो सिर्फ वही लोग बोल रहे हैं। भाई एग्जाम्पल के लिए आप याद करें कि एक बार लोकपाल बिल को लेकर जन सत्याग्रह हुआ था, जिसको कि लीड कर रहे थे अन्ना हजारे जी। उन्होंने कहा था कि हमारा एजेंडा सिर्फ और सिर्फ जनता की सेवा करना है और जनता के लिए जो चीज़ सही है उस चीज़ को लाना है। हमारा मुद्दा ये बिल्कुल भी नहीं कि कल को हम किसी तरह की पॉलिटिकल पार्टी बनाएं। लेकिन फिर उन लोगों के बीच में क्या चीज़ें हुई, क्या कुछ गलतफहमियां शामिल हुई, लेकिन परिणाम स्वरूप आज हमारे सामने आम आदमी पार्टी बैठी हुई है। ऐसा ही कुछ इस आंदोलन का भी लोगों ने उपयोग करने की सोची और किसान नेता के रूप में उभर के सामने आने लगे। हालांकि छब्बीस जनवरी की हुई घटना के बाद से पूरे देश ने देखा कि भाई किसान नेता क्या कुछ कर सकते हैं और क्या-क्या उन्होंने खुद किया भी।
लाल किले से पुलिस वाले कूदते हुए नजर आए, कई जगह भागते हुए नजर आए, लाठी डंडे भाले तक लोग लेकर उनके पीछे भागे, तलवारें नंगी तलवारें लेके लोग घोड़ों पर भाग रहे हैं। भाई ऐसे लोग आखिर किसान कैसे हो सकते हैं, मुझे समझ में नहीं आता। हालांकि ये भी बात कही जा रही है कि टिकैत साहब का एक वीडियो भी काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ, जिसमें कि वो लोगों से कहते हुए दिखाई दे रहे थे कि भैया Delhi आओ, डंडे अंडे लेके आओ, जिसके बचाव में उन्होंने ये कहा है कि भाई हम तो झंडों के लिए डंडे लाने के लिए कह रहे थे, आप मुझे एक झंडा दिखा दीजिए बगैर डंडे का हो तो मैं अपनी गलती मान लूँगा। ये सब तो शब्दों के खेल होते हैं जो इसमें इंसान सामने वाले को कई बार उलझा जाता है। बता दें कि हथियार लेकर नहीं चलना, निर्धारित मार्ग का पालन करना, ट्रॉलियों के बिना ट्रैक्टरों के साथ Delhi में प्रवेश करना, ये कुछ शर्तें थीं जिस पर सहमति किसान नेताओं और पुलिस के बीच बनी थी। लेकिन मंगलवार मतलब 26 जनवरी 2021 को ट्रैक्टर परेड में शामिल कई प्रदर्शनकारियों द्वारा इसका उल्लंघन किया गया। कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शनकारियों के मार्च में इस शर्त का भी उल्लंघन किया गया कि ट्रैक्टर पर 5 से अधिक सवार नहीं होंगे। ये ट्रैक्टर मार्च हिंसक हो गया और इस दौरान प्रदर्शनकारियों और पुलिस के बीच कई स्थानों पर झड़पें भी हुई। इस झड़प में मतलब एक लड़का जिसकी मृत्यु हुई उत्तराखंड का था, उसके लेकर तो यहाँ तक कई लोगों ने फेक न्यूज़ फैलाना शुरू कर दी कि भाई वो पुलिस की गोली से हुआ है। खैर बाद में सारी चीज़ें सामने आ गई। आजकल सीसीटीवी का ज़माना है, हर जगह कैमरे लगे होते हैं, तो इंसान का कैमरे से बचना काफ़ी हद तक मुश्किल होता है। तो ऐसे में जैसे सीसीटीवी फुटेज सामने आया, कई लोगों की बोलती तो अपने आप बंद हो गई। बस अब देखना यह है कि जिस तरह का काम Yogi adityanath कर रहे हैं, वहाँ से सटी हुई बॉर्डर पे भाई रातों रात बिजली गायब हो गई। अभी कुछ एक वीडियो में बताऊंगा मैं आपको। तो क्या वैसा काम बाकी जगह पे भी देखने को मिलेगा? और कई जगह तो मैंने यहाँ तक देखा है कि भाई जो किसान हैं उन किसानों ने अपनी जगह खाली करना तक शुरू कर दी है। मैं आपको अगले वीडियो में उस वीडियो को भी शेयर करूंगा, वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। उसमें कई किसान हैं जो कि अब छोड़ के जा रहे हैं, उन्होंने कह दिया है साफ भाई हमारी तरफ से तो ये प्रोटेस्ट अब ख़त्म है। दरअसल जो हिंसा हुई उससे कई लोगों को आघात पहुंचा है और कुछ नहीं। उम्मीद करता हूँ जो बात मैं आपको समझाना चाहता था आप समझ गए होंगे। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, अगली वीडियो में जल्दी ही मुलाकात होगी। जय हिंद, जय भारत।